उत्तर कोरिया के साथ होने वाली वारता को रध करनी के बाद एक बर फिर डोनाल ट्रंप ने किम जॉंग उन से मुलाकात के संकेद दिये हैं उन्होंने कहा है कि किम जॉंग उनके साथ 12 जून को ही सिंगापुर में शिखर वारता के लिए स्तितिया आनुकूल हो रही है इस बयान के बाद लगता है कि शायद दोनों देशों के राष्ट अध्यक्षों के बीच बैठक हो सकती है एक बर फिर से अमेरिका के राष्ट पती डोनाल ट्रम्प ने उतरकोरिया के शासक किम जॉंग उनके साथ होने वाली मुलाकात को लिकर सकरात्मक प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा है कि मुझे उमीद है कि किम जॉंग उनके साथ 12 जून को सिंगापुर में शिखरवारता के लिए इस्तितिया अनुकूल हो रही है दरसल ट्रम्प की ये प्रतिक्रिया उत्तरकोरिया के उक विदेश मंतरी किम कैगवान के उस बयान के बाद आई है जिसमें उन्होंने कहा था कि प्योंग यांग अभी भी वाशिंटन के साथ वारता करना चाहता है इसी बयान पर ट्रम्प ने अतिहासिक बैठक होने के संकेत दिये हैं आपको बता दे कि ट्रम्प ने किम की वारता रद करने की धंकी के बाद नाराज होकर इस मुलाकात को रद करने का फैसला किया था उस वक्त ट्रम्प ने ये भी कहा था कि अगर उत्रकोरिया उनके साथ बैठक के लिए संपर्क करता है तो ये वारता हो सकती है ट्रम्प के इस बयान के बाद अब ऐसा लगता है कि होने वाले शिकरवारता से सस्पेंस पूरी तरह से 12 जून को ही खत्म होगा डिबी लाइफ की रिपोर्ट